नमस्कार, nagpur_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
दुनिया ऐसे संकट से गुजर रही है जो पहले शायद ही कभी देखा गया हो। देशों और समुदायों के बीच अंतहीन हिंसा और कलह, कोरोना जैसी महामारी, बढ़ती आय असमानता, बेलगाम लालच, अनर्गल उपभोग और लगातार बढ़ती आकांक्षाओं ने आज लोगों के जीवन में व्यापक संकट पैदा कर दिया है। चारों ओर असंतोष और अप्रसन्नता का एक सामान्य भाव प्रकट हो रहा है। यह परिस्थितियां वास्तविक रूप से देश में विखंडनकारी प्रवृत्तियों के उदय के लिए अनुकूल है। ऐसे में राष्ट्रीय एकता और सामाजिक अशांति के लिए खतरे की संभावना बनी हुई है। इस कठिन समय में हमारे मन में मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की याद आती है, जिनके बताए गए सिद्धांत आज और अधिक प्रासंगिक हो गया है, जहां उनका व्यक्तिगत और सामाजिक धर्म का संदेश विभिन्न मानसिक और शारीरिक कष्टों से निश्चित राहत प्रदान करता है। वही शांति, प्रेम, भाईचारे और सामाजिक सद्भाव के उनके संदेश ने सभी को शांति प्रदान की है। इसी संदेश के साथ पूर्व सैन्य अधिकारी जेपी सिंह अयोध्या से रामेश्वरम की 9000 किलोमीटर की यात्रा पर निकले हैं। उत्तर से दक्षिण तक उनकी भारत की यात्रा का मुख्य उद्देश्य श्री राम द्वारा स्थापित धर्म और भाईचारे के संदेश का प्रचार करना है। maharashtra सरकार के मंत्री नवाब मलिक की गिरफ्तारी के बाद भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं द्वारा झांसी रानी चौक पर नवाब मलिक के खिलाफ निषेध आंदोलन किया गया। आंदोलन स्थल पर विधायक कृष्णा खोपड़े ने नवाब मलिक के तुरंत इस्तीफा देने की मांग की। उन्होंने राज्यपाल या मुख्यमंत्री से मलिक को तुरंत बर्खास्त कर देशद्रोह का मामला दर्ज करने की अपील की। इसके पहले भाजपा शहर अध्यक्ष विधायक प्रवीण दटके ने ईडी की तारीफ करते हुए कहा कि इस विभाग के अधिकारी एक एक कर ऐसे देशद्रोहियों को ढूंढ ढूंढ कर गिरफ्तार कर रही है। जब तक नवाब मलिक इस्तीफा नहीं दे देते तब तक राज्य भर में भाजपा कार्यकर्ता आंदोलन जारी रखेंगे। महापौर दयाशंकर तिवारी ने व्यंग्यात्मक कविताओं के माध्यम से कहा कि नवाब मलिक के आका भी जल्द से जल्द जेल की सलाखों के पीछे जाएंगे। पूर्व विधायक गिरीश व्यास ने कहा कि देशद्रोहियों की शामत इस मोदी राज में आई है। इस अवसर पर युवा मोर्चे द्वारा शिवानी दानी, पारेंद्र पटले के नेतृत्व में नवाब मलिक का प्रतीकात्मक पुतला दहन किया गया। आंदोलन में विधायक मोहन मते, विकास कुंभारे, पूर्व विधायक डॉक्टर मिलिंद माने, प्रदेश सचिव धर्मपाल मेश्राम के अलावा सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने हिस्सा लिया। भारतीय जनता पार्टी विनकर आघाड़ी की ओर से महापौर दयाशंकर तिवारी को nagpur शहर के प्रथम पुलिया के डामरीकरण की मांग से संबंधित ज्ञापन 28 जनवरी को दिया गया था। इस पुलिया के ऊपर आवाजाही करने वाले नागरिकों को पुलिया के ऊपर बने हुए अनेक गड्ढों के कारण तकलीफें हो रही थी। खासकर गर्भवती महिलाएं, हार्ट पेशेंट, बुजुर्ग आदि व्यक्तियों को पुलिया के ऊपर से जाते समय काफ़ी शारीरिक पीड़ा होती थी और उन्हें कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। इन समस्याओं को ध्यान में रखते हुए भारतीय जनता पार्टी विनकर आघाड़ी nagpur शहर की ओर से महापौर दयाशंकर तिवारी को निवेदन पत्र दिया गया था और उन्होंने जल्द डामरीकरण कार्य पूरा करने का निर्देश संबंधित अधिकारियों को दिया। महापौर का आदेश पाने के बाद अधिकारियों ने युद्धकालीन तत्परता के साथ डामरीकरण और गड्ढों के मरम्मत का कार्य शुरू किया। जल्द कार्य पूर्ण भी हो गया। कार्य पूर्ण होने पर महापौर दयाशंकर तिवारी, मनपा के संबंधित अधिकारियों और विधायक विकास कुंभारे का भाजपा विनकर आघाड़ी के कार्यकर्ताओं ने आभार माना। भाजपा विनकर आघाड़ी के पदाधिकारियों ने इन कार्यों का उद्घाटन भी किया। इस अवसर पर श्याम चांदेकर, युवा मोर्चा पदाधिकारी संजय निनावे, विनकर आघाड़ी के पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे। थैलेसीमिया व सिकल सेल सेंटर जरीपटका nagpur में संकल्प फाउंडेशन बेंगलोर के सहयोग से निशुल्क बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन शिविर का आयोजन किया गया। थैलेसीमिया व sickle cell centre nagpur thalassemia व sickle cell society of India द्वारा संचालित है। कार्यक्रम का शुभारंभ दीप प्रज्वलित कर किया गया। शिविर का लाभ लेने के लिए बड़ी संख्या में थैलेसीमिया व सिकल सेल के मरीज मौजूद थे। मरीजों का एचएलए मैचिंग प्रक्रिया उनके भाई बहन और माता पिता के साथ किया गया। आमतौर पर यह एक बहुत महंगी जांच होती है जिसमें 15 से बीस हजार रुपये तक खर्चा आ सकता है, लेकिन इस विशेष शिविर में यह परीक्षण निःशुल्क किया गया। maharashtra, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ सहित विभिन्न राज्यों के मरीजों का एचएलए मैचिंग परीक्षण किया गया। थैलेसीमिया व sickle cell society of India के संचालक डॉक्टर विंकी रुगवानी ने अपने भाषण के दौरान बताया कि जिन रोगियों में एचएलए उनके भाई बहनों और माता-पिता के साथ मेल खाता है, उन्हें आगे बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन के लिए रेफर किया जाएगा। थैलेसीमिया और सिकल सेल रोगियों के लिए बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन एकमात्र स्थायी इलाज है। इस प्रकार यह एचएलए मैचिंग शिविर इन रोगियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि एचएलए मैचिंग पाए जाने पर रोगियों को अपनी बीमारी से स्थायी रूप से छुटकारा मिल जाएगा। देश के प्रथम शिक्षा मंत्री भारत रत्न मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की पुण्यतिथि के अवसर पर भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा के अध्यक्ष मोहम्मद फारूक शेख के नेतृत्व में खिराज अकीदत पेश की गई। प्रधानमंत्री मोदी जी के मन की बात का सीधा प्रसारण रविवार 27 फरवरी को सुबह 10:30 बजे ताजबाग परिसर में किया जाएगा। इस सिलसिले में ताजबाग परिसर का निरीक्षण किया गया। इस निरीक्षण प्रक्रिया के दौरान मुख्य रूप से भाजपा के संगठन मंत्री सुनील मिश्रा, मन की बात के संयोजक भोजराज, अल्पसंख्यक मोर्चा nagpur शहर के अध्यक्ष मोहम्मद फारूक शेख, अल्पसंख्यक मोर्चा maharashtra के महामंत्री जुनैद खान और सचिव असलम खान, nagpur शहर महामंत्री राशिद काजी, छोटे साहब खान, मंडल अध्यक्ष सफ़ी रिजवी, महामंत्री इमरान शेख, बाबाबाई फयाज खान, अब्दुल गफ्फार, शोएब ताजी आदि उपस्थित थे।
भाजपा एनजीओ आघाड़ी के अध्यक्ष नरेश जुम्मानी के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने विधानसभा नेता प्रतिपक्ष देवेंद्र फडणवीस से मुलाकात कर शहर के संपूर्ण एनजीओ एवं भाजपा एनजीओ आघाड़ी की पहल से जारी कार्यों की जानकारी दी। इस विषय पर देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि शहर के विविध एनजीओ को एकत्रित कर भाजपा एनजीओ आघाड़ी ने बहुत अच्छा काम किया है। तमाम सरकार मान्य एनजीओ को आघाड़ी की ओर से समर्थन दिया जाए एवं कठिनाई होने पर संबंधित संगठन का मार्गदर्शन किया जाए, यह निर्देश फडणवीस ने प्रतिनिधिमंडल को दिए। साथ ही फडणवीस ने कहा कि संस्थाएं सरकार के धन का दुरुपयोग करती है। ऐसी संस्थाओं की जानकारी भाजपा एनजीओ आघाड़ी ने सरकार तक पहुंचानी चाहिए ताकि सही मायने में कार्य करने वाली संस्थाओं को ही सरकार की ओर से लाभ मिल सके। उन्होंने एनजीओ आघाड़ी के उज्जवल भविष्य और आगे के कार्यों में सफलता की कामना की। इस अवसर पर भाजपा एनजीओ आघाड़ी के अध्यक्ष नरेश जुमानी, महामंत्री राजू वाघ, समाजसेवक अखिल पवार प्रमुख रूप से उपस्थित थे। नरेश जुमानी ने विश्वास दिलाते हुए कहा कि संगठन के कार्यकर्ता निस्वार्थ भाव से कार्य करेंगे और इसका लाभ संगठन को निश्चित रूप से होगा। रेल उपयोगकर्ताओं की मांगों और कोविड के प्रतिबंधों में ढील को मद्देनजर रखते हुए सेंट्रल रेलवे ने अनारक्षित यात्री ट्रेनों में सीजन टिकटों की बिक्री की अनुमति देने का निर्णय लिया है। सीजन टिकट जारी करने के लिए रेलवे के दिशा निर्देशों के अनुसार पूरी तरह से टीकाकृत यात्री को ही यात्रा करने की इजाज़त होगी और उनके पास यूनिवर्सल ट्रैवल पास होना अनिवार्य है। अन्य कोई भी व्यक्ति इन्हें विशेष मेडिकल कंडीशन है, उनके पास किसी मान्यता प्राप्त डॉक्टर से प्रमाण पत्र रहना अनिवार्य है, तभी उन्हें यात्रा करने की इजाज़त होगी। सीजन टिकट धारकों को अनारक्षित डिब्बों में यात्रा करने की अनुमति है। सीजन टिकट धारकों के लिए अलग से कोई कोच उपलब्ध नहीं है। कोविड 19 के संबंध में राज्य और केंद्र सरकार के प्रोटोकॉल का पालन किया जाएगा। nagpur महानगर पालिका की ओर से गुरुवार को चार प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की गई और बीस हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया गया। उपद्रव खोजी दल के सदस्यों द्वारा हनुमान नगर जोन के अंतर्गत मेडिकल चौक स्थित हल्दीराम, ताज बिरयानी और संगम होटल के खिलाफ सड़क के किनारे अतिक्रमण करने पर कार्रवाई की गई और तीनों प्रतिष्ठानों से पाँच हजार रुपये प्रति प्रतिष्ठान के अनुसार पंद्रह हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया गया। इसी तरह लकड़गंज जोन में उपद्रव खोजी दल ने प्रतिबंधित प्लास्टिक बैग के संदर्भ में कार्रवाई की। टीम ने लकड़गंज पारडी स्थित मां दुर्गा क्लॉथ स्टोर के खिलाफ प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल करने पर कार्रवाई की और पाँच हजार रुपये का जुर्माना वसूला। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में यह कार्रवाई की गई। हाल ही में उत्तर nagpur मुख्य कार्यालय में nagpur शहर यूथ विंग के महासचिव शारिक जमाल, उत्तर nagpur अध्यक्ष शारिक पठान के नेतृत्व में उत्तर nagpur प्रभाग क्रमांक 9 के लिए एमआईएम के कार्यकर्ता मुज्तबा अंसारी ने अपना नामांकन पत्र भरा। इस अवसर पर मुख्य रूप से एमएम maharashtra महिला सचिव कीर्ति डोंगरे, nagpur शहर उपाध्यक्ष वसीम शेख, यूथ उपाध्यक्ष कलीम अंसारी, वसीम पटेल, उत्तर nagpur अध्यक्ष नसीम अख्तर, जहांगीर अंसारी, इरशाद अंसारी, जहांगीर अशरफ, जलील अंसारी, अल्तमश कुरैशी, जमालुद्दीन अंसारी, कल्लू भाई, नौशाद भाई, हाफिज करीमुल्ला, मुजीबुर रहमान और अन्य पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे। आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के 5 बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांचपावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक के गिरफ्तारी के बाद गुरुवार को केंद्र सरकार के विरोध में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी nagpur शहर के कार्यकर्ताओं ने गांधी पुतला वेरायटी चौक पर जमकर नारेबाजी की और राज्य के मंत्रियों एवं उनके परिजनों के खिलाफ ईडी और अन्य सरकारी एजेंसियों के इस्तेमाल की कड़ी निंदा की। राकांपा शहर अध्यक्ष एवं नगर सेवक दुनेश्वर पेठे ने कहा कि केंद्र सरकार लगातार ईडी व सीबीआई का दुरुपयोग करके महाविकास आघाड़ी के नेताओं को फंसाने का काम कर रही है। किसी भी तरह सत्ता में आने के लिए भाजपा इस प्रकार के षड्यंत्र रच रही है, इसलिए नवाब मलिक के समर्थन में हम आंदोलन कर रहे हैं। तीव्र आंदोलन करते हुए राष्ट्रवादी कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने बैरिकेड तोड़कर सड़क जाम किया। अनेक कार्यकर्ताओं को पुलिस ने गिरफ्तार किया। इस अवसर पर आभा पांडे, अनिल अहिरकर, दीनानाथ पडोले, शेखर सावरबंदे, दिलीप पनकुले, ईश्वर बालबुदे, जावेद हबीब, प्रशांत पवार, श्रीकांत शिवनकर, वर्षा श्यामकुले, जानबाजी मस्के, रमेश फुले, चिंटू महाराज, नूतन रेवतकर, संतोष सिंह, रमन ठौकर, शिव भेंडे, लक्ष्मी सावरकर, अशोक काटले, शैलेश पांडे, सुखदेव वंजारी, रिजवान अंसारी, राजा बेग, मिलिंद महादेवकर, राजेश तिवारी, संजय तिवारी आदि कार्यकर्ता, पदाधिकारी एवं नेतागण उपस्थित थे। खापरखेड़ा क्षेत्र में दिन ब दिन कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ने लगी है, जिससे परिसर में तनाव का माहौल बना हुआ है। मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी को देखकर कोरोना दक्षता समिति द्वारा तहसीलदार एवं बीडीओ के आदेशानुसार कोरोना जांच शिविर का आयोजन किया गया। कोरोना दक्षता समिति के अध्यक्ष राजेश चौहान की अध्यक्षता में कोरोना जांच शिविर के सारे इंतजाम किए गए। शिविर में कुल मिलाकर 107 लोगों की कोरोना जांच हुई। इस शिविर में पुलिस निरीक्षक यादव, यातायात पुलिस के कैलाश पवार, ग्राम पंचायत चिचोली के सरपंच पुरुषोत्तम चांदेकर, ग्राम पंचायत सदस्य अशोक मेश्राम, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की स्वास्थ्य सहायक अधिकारी माधुरी उके, स्वास्थ्य सेवक खोबरागड़े, अनंता मुडानकर, ग्राम पंचायत के कर्मचारी धीरज पौनीकर, नरेंद्र डौरे एवं बड़ी संख्या में आशा वर्कर एवं आंगनवाड़ी सेविकाओं ने हिस्सा लिया। हाल ही में भारतीय जनता पार्टी कन्हान और पारशिवनी तालुका महिला आघाड़ी के संयुक्त तत्वावधान में कन्हान के राम देवटे के निवास स्थान में हल्दी कुमकुम समारोह आयोजित किया गया। इस अवसर पर स्वास्थ्य बालक प्रतियोगिता का भी आयोजन हुआ, जिसमें महिलाओं ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। इस अवसर पर समारोह में भाग लेने वाली महिलाओं को पौधे उपहार के रूप में दिए गए। विविध स्पर्धाओं के साथ साथ स्वस्थ बालक प्रतियोगिता में भाग लेने वाले बच्चों समेत उनके माताओं को भी पुरस्कृत किया गया। इस अवसर पर भाजपा महिला आघाड़ी की जिला अध्यक्षा संध्या गोतमारे, प्रीति मानमोड़े, जिला महिला मंत्री प्रतिभा गौली, शुभांगी गायधने, सिंधु सातपैसे, सुधा सेलोकर की प्रमुख उपस्थिति रही। इसके अलावा कार्यक्रम के सफलतार्थ जिला उपाध्यक्षा स्वाति पाठक, शालिनी बर्वे, जिला मंत्री पौर्णिमा दुबे, तालुका अध्यक्ष सरिता लसुनते, अरुणा हजारे, सुनंदा दिवटे, कन्हान शहर महिला अध्यक्षा तुलेशा नानवटकर, महामंत्री सुषमा मस्के, पार्षद सुषमा चोपकर, संगीता खोबरागड़े, अनीता पाटिल, वंदना कुरटकर, वर्षा लोंढे और लक्ष्मी लाडेकर, प्रतीक्षा चौरे, सावित्री ठाकरे, सुरेखा कामले, सावित्री ठाकरे, मीना कलम्बे, वैशाली कनेर का अहम योगदान रहा। हिंगना विधानसभा के अंतर्गत आने वाली वाड़ी और वानाडोंगरी टोल ठेकेदार को maharashtra नवनिर्माण सेना की ओर से अवैध वसूली बंद करने के बारे में चेतावनी दी गई है। स्थानीय जनता को टोल टैक्स माफ करने की मांग की है। पिछले पंद्रह वर्ष से हिंगना एमआईडीसी क्षेत्र में अवैध तरीके से टोल वसूली शुरू है। वानाडोंगरी और वाड़ी टोल नाके में किसी भी प्रकार का वाहन चालक और राहगीर के लिए कोई मूलभूत सुविधा नहीं है। 24 घंटे एम्बुलेंस की सुविधा नहीं है, डॉक्टर नहीं है, विश्राम गृह नहीं है, शुद्ध पीने का पानी नहीं है, शौचालय नहीं है। हिंगना तथा वाड़ी की मुख्य सड़क जर्जर अवस्था में है। फिर भी स्थानीय नागरिकों से तथा अन्य वाहन चालकों से बड़े पैमाने पर टोल टैक्स वसूल किया जा रहा है। इस गंभीर विषय पर मनसे के प्रतिनिधिमंडल ने टोल ठेकेदार को लिखित तरीके से तथा मुलाकात करते हुए निवेदन किया कि वाहन चालकों के लिए मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराई जाए तथा प्रत्येक स्थानीय वाहन चालक से किसी भी प्रकार का टैक्स न वसूला जाए। ऐसा न करने पर मनसे कार्यकर्ता तीव्र आंदोलन करेंगे, प्रतिनिधिमंडल के सदस्यों ने चेतावनी देते हुए कहा। हाल ही में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी अल्पसंख्यक विभाग nagpur शहर अध्यक्ष शेख वसीम लाला के नेतृत्व में मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद की पुण्यतिथि मनाई गई। इस अवसर पर किदवई हाई स्कूल एवं जूनियर कॉलेज में आयोजित एक कार्यक्रम में उनकी तस्वीर स्कूल प्रशासन को उपहार के तौर पर दी गई और राकांपा पदाधिकारियों ने स्कूल प्रशासन से तमाम अल्पसंख्यक समुदाय के विद्यार्थियों को अच्छी शिक्षा दिलाने की अपील की। स्कूल की मुख्याध्यापिका नसीम अल्ताफ मैडम ने आश्वासन दिया कि स्कूल में पढ़ रहे बच्चों को अच्छी शिक्षा दिलाने में हम पूरी तरह प्रयासरत है। इस अवसर पर शादाब शाकिब, इमरान खान, दिनेश कालबांडे, सिराज अंसारी, शहजाद अंसारी, माजिद कुरैशी आदि राकांपा पदाधिकारीगण उपस्थित थे।
maharashtra प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नाना पटोले के निर्देशानुसार nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी द्वारा शहर अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे के नेतृत्व में केंद्र की भाजपा सरकार के खिलाफ संविधान चौक पर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। विधायक विकास ठाकरे ने केंद्र सरकार पर maharashtra की महाविकास आघाड़ी सरकार को बदनाम करने के इरादे से सरकारी एजेंसियों के माध्यम से दमनकारी नीति अपनाने का आरोप लगाया। इस आंदोलन में कांग्रेस नेता गजराज हटेवार समेत बड़ी संख्या में नेता, पूर्व सांसद, विधायक, प्रदेश पदाधिकारी, जिला कार्यकर्ता आदि उपस्थित थे। nagpur शहर का एक विस्तृत इतिहास रहा है। दरअसल इन सभी ऐतिहासिक चीज़ों का केंद्र भोसले राजाओं का महल है। आज बड़ी संख्या में नागरिक खरीदारी के लिए महल क्षेत्र में आते जाते रहते हैं, लेकिन जब वे खरीदारी करने आते हैं तो उन्हें इस क्षेत्र में देखी जाने वाली सभी ऐतिहासिक इमारतों से अवगत होने की आवश्यकता होती है। महापौर दयाशंकर तिवारी ने विश्वास व्यक्त किया कि स्मार्ट सिटी पहल द्वारा आयोजित हेरिटेज वॉक nagpur शहर के इतिहास और संस्कृति को नई पीढ़ी के साथ साथ शहर के प्रत्येक नागरिक तक पहुंचाने के लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर smart and sustainable city development corporation limited और nagpur महानगर पालिका द्वारा संयुक्त रूप से महल में पुराने ऐतिहासिक स्थलों से हेरिटेज वॉक का आयोजन किया गया। हेरिटेज वॉक के तहत महापौर दयाशंकर तिवारी, श्रीमंत राजे मुधोजी भोसले, युवराज जयसिंह भोसले, स्मार्ट सिटी की मुख्य कार्यकारी अधिकारी भुवनेश्वरी एस ने क्षेत्र के हेरिटेज भवनों का निरीक्षण किया। इस अवसर पर गांधीबाग जोन के उप मुख्य अधिकारी एवं सहायक आयुक्त अशोक पाटिल, ई गवर्नेंस के डॉक्टर शील गुले, जोन स्वास्थ्य अधिकारी नरेश खरे आदि मनपा एवं स्मार्ट सिटी के अधिकारी उपस्थित थे। एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के अंतर्गत maharashtra की आध्यात्मिक परंपरा विषय पर आयोजित विशेष व्याख्यान की अध्यक्षता करते हुए कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने कहा कि भारत की अंतर्निहित और ज्ञान साधना ही सभी देशों में भारत को श्रेष्ठ बनाता है। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय एवं ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय कोरापुट के संयुक्त तत्वावधान में maharashtra की आध्यात्मिक परंपरा विषय पर विशिष्ट व्याख्यान का आयोजन किया गया। इस अवसर पर ओडिशा केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर शरद कुमार पलिता ने भाषण दिया। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में हरिभक्त परायण चारुदत्त आफले महाराज पुणे तथा इग्नू नई दिल्ली के सह आचार्य डॉक्टर विष्णु मोहन दास ने विचार व्यक्त किए। कार्यक्रम में प्रतिकुलपति professor Hanuman Prasad Shukla, professor Manoj Kumar, professor Kripashankar Chaubey मंचासीन थे। अपने अध्यक्षीय उद्बोधन में कुलपति प्रोफेसर शुक्ल ने भारत की श्रेष्ठतम सांस्कृतिक एवं आध्यात्मिक परंपरा का उल्लेख करते हुए छत्रपति शिवाजी महाराज, भगवान आदि शंकराचार्य, भगवान जगन्नाथ, विट्ठल और पांडुरंग महाराज के योगदान पर प्रकाश डाला।
श्री वेंकटेश मंदिर धारस्कर रोड इतवारी स्थित श्री वेंकटेश देवस्थान में तिरपनवा दो दिवसीय वार्षिक उत्सव समारोह श्री घनश्यामाचार्य जी के सानिध्य में आयोजित किया गया है। 28 फरवरी को सुबह नौ बजे से स्वर्ण पुष्प अर्चना व कदम भात वितरण होगा। शाम को साढ़े पाँच बजे कल्याणोत्सव होगा। एक मार्च को सुबह आठ बजे ध्वजारोहण व सुबह साढ़े आठ बजे अष्टोत्तर शत महाकलशाभिषेक होगा। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के अंतर्गत कुल मिलाकर दो हज़ार सात सौ बहत्तर वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनसे कुल मिलाकर दो लाख चौंसठ हजार रुपये का जुर्माना वसूला। इसी तरह मुंबई शराबबंदी अधिनियम के अंतर्गत चार मामलों में चार आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे पच्चीस हजार रुपये का सामान जब्त किया गया है। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत तीन मामलों में ग्यारह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे तीन लाख बहत्तर हजार रुपये का जुर्माना वसूला गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से nagpur सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया है कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो nagpur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।